Hello students, today topic is mechanism of blood clotting. So basically mechanism of blood clotting, इसमें क्या होता है हमारे ब्लड क्लॉटिंग, इसमें पहले ही जैसे कि हमारा ब्लड जो है अगर कोई भी इंजरी हो रही है, लाइक हमारा एक्सटर्नल कोई चोट लग रहा है, ठीक है, तो उस पर क्या होगा, हमारे हेमरेज हो, मतलब बहुत सारे ब्लड जो है फ्लो होंगे, ठीक है ना, तो उसको जो है रोकने के लिए अ, जो प्रोसेस होता है उसको हम बोलते हैं mechanism of blood clotting. So basically इसमें जो है एक टर्म आएगा haemostasis. So student, haemostasis means, haemostasis means stop of bleeding, ठीक है, stop of bleeding, stop of bleeding, all right. Haemostasis means stop of bleeding, ठीक है, ब्लीडिंग को रोकने का काम हमारे बेसिकली हेमोस्टेसिस में होगा, ठीक है। तो हेमोस्टेसिस फर्दर आपके थ्री पार्ट्स में डिवाइड होते हैं हमारे, ठीक है। These are the types of haemostasis: vasoconstriction, platelet plug formation and coagulation, means blood clotting, all right. So basically students, इसमें क्या होता है हमारे, हेमोस्टेसिस का मतलब होता है it is a sequence of response, ठीक है, it is a sequence of response to stop bleeding, all right. It is, it is the sequence of blood to stop clotting, to stop bleeding, sorry, to stop clotting नहीं, to stop, to stop, to stop bleeding, ठीक है, ब्लीडिंग को रोकते हैं, ठीक है। सो बेसिकली मैंने बताया कि ये बेसिकली थ्री टाइप्स का होता है, वैसोकंस्ट्रिक्शन, प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशन और कोगुलेशन। सो हम सबसे पहला जो टाइप है इसका वैसोकंस्ट्रिक्शन, ये देखेंगे। फर्स्ट टाइप है हमारा वैसोकंस्ट्रिक्शन। सो स्टूडेंट्स, हमारी हेमोस्टेसिस का मतलब होता है it is the sequence to response stop bleeding, ठीक है, to stop bleeding. So basically ये जो है हमारे फर्दर थ्री टाइप्स में डिवाइड होते हैं। अभी हम वन बाय वन देखेंगे कि ये कैसे होते हैं, ठीक है। सो पहला होता है हमारा वेस्कुलर स्पाज्म, ठीक है, vascular spasm, all right, these are the first type. Then next is platelet plug formation, platelet plug formation, And next is blood clotting. These are the third type of homeostasis, ठीक है, ब्लड क्लॉटिंग। सो बेसिकली अभी हम, अ, बात करेंगे, अ, वेस्क्यूलर स्पाज्म में, ठीक है। सो बेसिकली वेस्क्यूलर स्पाज्म कैसे होता है? Smooth muscles of blood vessels, मतलब जो हमारे स्मूथ मसल्स होती हैं ब्लड वेसल्स की, वो सबसे पहले डैमेज होती हैं, ठीक है ना। तो ये डैमेज हो जाएगा, ठीक है। वेस्क्यूलर स्पाज्म में क्या हमारा डैमेज होगा? स्मूथ मसल्स, ठीक है, smooth muscles, smooth muscles of blood, of blood vessels, ठीक है। सो सबसे पहले जो है हमारा स्मूथ मसल्स, अ, वैसो, वेस्क्यूलर स्पाज्म में क्या होगा, हमारा स्मूथ ब्लड के जो स्मूथ मसल्स होते हैं, ठीक है, वो क्या होंगे हमारे डैमेज होंगे। और ये क्यों होंगे? तो ड्यू टू टिश्यू डैमेज, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, हमारा टिश्यू डैमेज हो रहा है, ठीक है, इस वजह से होंगे, ठीक है, due to tissue damage. All right, vascular spasm में हमारा क्या बताया मैंने आपको, स्मूथ मसल्स, ब्लड वेसल्स की जो स्मूथ मसल्स होती हैं वो पहले अफेक्ट होंगी, और ये होंगी क्यों? तो ड्यू टू टिश्यू डैमेज। यहाँ पे क्या हो रहा है, हमारे टिश्यू डैमेज हो रहे हैं, ठीक है। सो टिश्यू डैमेज होंगे, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, हमारा कुछ सबस्टांस जो है रिलीज होंगी, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, हमारा कुछ सबस्टांस जो है क्या होंगी, हमारे रिलीज होंगी, रिलीज, रिलीज ऑफ सबस्टांस, ठीक है, release of substance. So basically यहाँ पे सबस्टांस रिलीज होंगी, जिसकी वजह से हमारा क्या होगा, वैसो, अ, जिसकी वजह से हमारा, अ, वैसो कंस्ट्रिक्शंस होंगे, ठीक है, vasoconstrictor substance, all right, vasoconstrictor substance, vaso, vasoconstrictor substance. So student basically यहाँ पे जो है हमारे, जैसे कि मैंने आपको बताया कि वेस्कुलर स्पाज्म जो है हमारे ब्लड वेसल्स के अंदर स्मूथ मसल्स जो हैं, ठीक है, वो, फर्स्टली वो अफेक्ट होंगी और ये होंगी क्यों, तो ड्यू टू टिश्यू डैमेज। यहाँ पे जो है हमारे टिश्यू जो है डैमेज हो रहे हैं, ठीक है। टिश्यू डैमेज होने से क्या होगा, हमारे कुछ सबस्टांस जो है रिलीज होंगे और वहाँ पे जो है वैसो कंस्ट्रिक्टर सबस्टांस रिलीज होंगे। ऑलराइट, सो वैसो कंस्ट्रिक्टर सबस्टांस जो है, ठीक है, यहाँ से फिर क्या होगा हमारा वैसो कंस्ट्रिक्टर सबस्टांस रिलीज होने से होने से हमारे वैसो कंस्ट्रिक्शंस होंगे, ठीक है, वैसो कंस्ट्रिक्शंस। सो बेसिकली यहाँ पे जो है, जैसे कि हम लोग को पता है, ठीक है, कि प्लेटलेट जो है, प्लेटलेट में कोई न्यूक्लियस प्रेजेंट्स नहीं होते हैं। सो बेसिकली यहाँ पे जो है, जैसे कि मैंने आपको बताया, हमारी ये क्या थी, थ्री टाइप्स थी, ठीक है। होम्योस्टेसिस का थ्री टाइप्स था बेसिकली, क्या, वैसोकंस्ट्रिक्शन, प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशन और coagulation means blood clotting. So vasoconstriction हुआ कैसे, ये प्रोसेस मैं आपको बता रही थी। और हमें पता होता है, सॉरी हमें पता है कि होम्योस्टेसिस का मतलब क्या होता है, it is the sequence of blood to blood to stop bleeding, ठीक है। ये एक तरह से सीक्वेंस होते हैं जो कि ब्लड ब्लीडिंग को क्या करते हैं, स्टॉप करते हैं, ठीक है। सो फर्दर ये थ्री टाइप्स के होते हैं, वैसोकंस्ट्रिक्शन, प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशन और कोगुलेशन। सो स्टूडेंट्स, वैसोकंस्ट्रिक्शन हुआ कैसे, ये मैंने आपको प्रोसेस फिर से बताएँ। ये मैंने बताया कि फर्दर जो है हमारा, फर्दर जो है हमारा आपका होम्योस्टेसिस, जैसे ब्लड स्टॉप हो रही है तो ये थ्री प्रोसेस में स्टॉप होंगी, ठीक है। वेस्कुलर स्पाज्म, ठीक है, और प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशन और ब्लड कोगुलेशन। स्पाज्म मतलब यहाँ पे जो है कोई इन्फ्लामेशंस हो जाएंगी, ठीक है ना, due to smooth muscles of blood vessels, ठीक है। ब्लड वेसल्स में, ब्लड वेसल्स के स्मूथ मसल्स में जो है इन्फ्लामेशंस हो जाएंगी और ये होंगी क्यों, क्योंकि यहाँ पे जो है हमारा टिश्यू डैमेज हो रहा है, ठीक है, that's why. Alright, so basically यहाँ पे हमारे टिश्यू डैमेज हो रहे हैं, ठीक है, तो टिश्यू डैमेज होने से क्या होगा हमारा, यहाँ पे जो है हमारा कुछ सबस्टांस जो है रिलीज होंगे, ठीक है। सो, ये सबस्टांस जो है वैसोकंस्ट्रिक्टर सबस्टांस होंगे और इसकी वजह से हमारा क्या होगा, वैसोकंस्ट्रिक्शंस होगा, ठीक है। सो वैसोकंस्ट्रिक्शन से वैसोकंस्ट्रिक्शंस जो है आपके, ये आपके बेसिकली ये आपके स्मॉलर ब्लड स्पाज्म होगा यहाँ पे, ठीक है। स्मॉलर ये होंगे कहाँ पे, तो कोई भी हमारे स्मॉलर ब्लड स्पाज्म में, ठीक है, ब्लड स्पाज्म।
ऑलराइट, सो बेसिकली यहाँ पे जो है कुछ आवर्स के लिए होंगे, ठीक है, कुछ आवर्स के लिए जो है यहाँ पे स्पाज्म होगा, ठीक है। तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, वैसो कंस्ट्रिक्शंस, ठीक है। सो स्टूडेंट वैसो कंस्ट्रिक्शंस, और यहाँ पे जो है एक्टिवेटेड ब्लड से, अ, यहाँ पे जो है ये सबस्टांस रिलीज होते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है हमारा, यहाँ पे जो है आपका एक्टिवेटेड प्लेटलेट सेल्स होते हैं, ठीक है। जो भी एक्टिवेटेड हमारी प्लेटलेट सेल्स होती हैं वो यहाँ पे जो है प्रेजेंट्स होते हैं, ठीक है। अभी जब हम लोग पाथवे पढ़ेंगे ब्लड कोगुलेशन को तो हमें पता चलेगा, या हम, अ, ब्लड Clotting के जो फैक्टर्स हैं वो पढ़ेंगे तो हमें पता चलेगा कि एक्टिवेटेड, अ, अ, सेल्स, अ, कौन-कौन से होते हैं, ठीक है। Activated platelets cell, platelet cell, alright. So basically यहाँ पे क्या होगा हमारा एक्टिवेटेड प्लेटलेट सेल, यहाँ से जो है हमारे कुछ सबस्टांस रिलीज हो रहे हैं और वो सबस्टांस क्या है, वैसोकंस्ट्रिक्टर सबस्टांस है, जिससे हमारा क्या हुआ, वैसोकंस्ट्रिक्शंस हुआ। और यहाँ पे वैसोकंस्ट्रिक्शंस जो है बेसिकली स्मॉलर ब्लड स्पाज्म में कुछ आवर्स के लिए होंगे, ठीक है। सो आपको अच्छे से ये समझ में आ गया होगा ये प्रोसेस कि यहाँ पे अगर मैं आपको ऐसे बता देती कि होम्योस्टेसिस के जो है थ्री पार्ट्स होते हैं, तो vasoconstriction, platelet plug formation और coagulation means blood clotting. But मैंने यहाँ पे आपको इस तरह से बताया ताकि आपको अच्छे से समझ आए कि वैसोकंस्ट्रिक्शन हो कैसे रहा है। सो स्टूडेंट नेक्स्ट था हमारा प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशंस। इसमें क्या होते हैं प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशंस में, basically adhering platelet and release A D, A T P, sorry, ADP, adenosine diphosphate, all right, which attract more platelet to site from temporary cell. ये जो है आपके, ये जो है आपके प्लेटलेट्स के साइड पे अपना टेम्पोररी सेल्स बनाते हैं बेसिकली, और इनकी शेप भी जो है क्या होती है, चेंज हो जाती है, ऑलराइट। सो बेसिकली प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशंस में क्या होता है, यहाँ पे जो है प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशंस में जो है, अ, यहाँ पे आपका कुछ कंपाउंड्स होते हैं, ठीक है। सम, सम कंपाउंड्स आर, यहाँ पे ये सारे कंपाउंड्स बनेंगे कैसे, तो ब्लीडिंग को रोकने के लिए सबसे पहली बात ये समझे कि ब्लीडिंग को रोकने के लिए जो है हमारा प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशंस हो रहा है, ठीक है, जिसकी वजह से जो है हमारी ब्लीडिंग क्या हो जाए, स्टॉप हो जाए, ठीक है। उसको हम क्या बोलेंगे, प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशंस बोलेंगे, ठीक है। ब्लीडिंग को रोकने में हेल्प करती है, ठीक है, उसके स्टेप को हम बोलते हैं platelet plug formations, alright. So basically platelet plug formations यहाँ पे क्या हो रहा है, हमारे ब्लीडिंग्स जो हैं बेसिकली क्या हो रही हैं, स्टॉप हो रही हैं।
ठीक है, ब्लीडिंग जो है हमारी क्या हो रही है, रुक रही है, bleeding stop. Alright, so, uh, bleeding stop करने की जो स्टेप्स हैं उस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशंस बोलेंगे। So adhering platelets and release A D, ADP which attract more platelet to the site of temporary cells. Alright, इसकी शेप भी जो है क्या होंगी हमारी, चेंज होंगी। ऑलराइट, सो यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको बताया कि कुछ जो है हमारे सबस्टांस जो हैं, अ, यहाँ पे होते हैं हमारे, अ, कंपाउंड्स, ठीक है, उनका नाम बताऊंगी मैं कि वहाँ किस साइट्स पे जो है हमारा प्लेटलेट्स प्लग फॉर्मेशंस होती हैं। तो बेसिकली हमारी होंगी आपके एडीपी, एडिनोसिन ट्रा-, अ, डाइफॉस्फेट, जैसे कि मैंने आपको बताया एडीपी, एटीपी, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, ठीक है, एडीपी, एटीपी, ठीक है, और, और आपके सबस्टांस होंगे थ्रोम्बोक्सिन ए टू, ठीक है, थ्रोम्बोक्सिन ए टू, ठीक है, और होंगे सेरोटोनिन, ठीक है, और होंगे आपके fibrin stabilising factor, fibrin stabilising factor, ठीक है, इसको हम शॉर्ट में बोलते हैं फिब्रिन स्टेबलाइजिंग फैक्टर्स जो हैं हमारे होंगे। और नेक्स्ट होंगे हमारे platelets, platelet derived growth factor, platelet derived growth factor. Okay, so students platelet derived growth factor जो है हमारे, इसको शॉर्ट फॉर्म में हम बोलते हैं PD, platelet derived growth factor को हम बोलते हैं P D G F, P D G F in platelet derived growth factor को शॉर्ट में हम बोलते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, सेल के अंदर डिफ्रेंसिएशंस करते हैं ये प्लेटलेट डिराइव्ड ग्रोथ फैक्टर्स क्या करते हैं, हमारे सेल के अंदर डिफ्रेंशिएशन करते हैं। ऑलराइट, सो बेसिकली यहाँ पे जो है ब्लीडिंग रोकने में ये, ये सारे स्टेप्स जो हैं यूज होती हैं। और यहाँ पे जो है, यहाँ पे जो है आपके ये आप स्ट्रक्चर्स देख सकते हैं इस तरह से, ठीक है, ठीक है, ये हमारा क्या है, आपका प्लेटलेट्स है, ठीक है। ये जो ब्लू बॉक्स दिख रही है आपको, ठीक है, ये क्या है, हमारे प्लेटलेट्स हैं, ठीक है। ऑलराइट, सो यहाँ पे जो है ये इसको हम बोलेंगे कोलेजन, ठीक है, कोलेजन फाइबर, कोलेजन फाइबर, ठीक है। So basically and this portion is called RBC. So यहाँ पे जो है प्लेटलेट्स, अ, के अंदर आपके वेस्कुलर मतलब वेसल्स जो हैं, अ, वेसल्स जो हैं होती हैं, ठीक है। प्लेटलेट के अंदर हमारी ये जो छोटी छोटी चीजें क्या है, हमारी वेसल्स हैं, ठीक है, ठीक है। तो इस वेसल्स के अंदर जो है कुछ सबस्टांस होते हैं, ठीक है। ये जो आपकी ब्लू ब्लू वेसल्स दिख रही हैं, इसके अंदर जो है ये, अ, सारे सबस्टांस मीन्स ये सारी जो कंपाउंड्स हैं, ठीक है, ये सारे कंपाउंड हमारे प्लेटलेट्स के अंदर जो वेसल्स हैं उनके अंदर पाई जाती हैं। ADP, ATP, thromboxane A two, serotonin, fibrin stabilising factor, platelet derived growth factor, these all factors comes under the platelet vessels. Alright, so platelets के वेसल्स के अंदर, ठीक है, ये सारे जो हैं होते हैं, ठीक है। सो नेक्स्ट हम लोग देखेंगे, जैसे कि हमको पता है कि प्लेटलेट सेल्स जो हैं, सबसे पहले एक चीज ये ध्यान रखना आप कि प्लेटलेट सेल्स जो हैं हमारी, ठीक है, प्लेटलेट सेल्स जो है हमारी वो क्या करती हैं, हेल्प करती हैं क्लॉटिंग के लिए, ठीक है। ब्लड क्लॉट के लिए प्लेटलेट सेल्स जो हैं हेल्प करती हैं। सपोज मान लो कि चोट लगने से ब्लड वेसल्स क्या हो जाते हैं हमारे, डैमेज हो जाते हैं, ठीक है। अ, कोई भी हमारे मतलब बाहरी चोट लग रही है या कोई भी इंजरी हो रही है तो उससे क्या होगा, हमारा ब्लड सेल्स जो हैं क्या हो जाएंगी, डैमेज हो जाएंगे, ठीक है ना। तो सॉरी ब्लड वेसल्स क्या हो जाएंगी हमारी, डैमेज हो जाएंगे, ठीक है। तो प्लेटलेट सेल्स, अ, सेल के अंदर प्रोटीन्स होती हैं जो कि रेस्पॉन्सिबल होते हैं किसके लिए, ब्लड क्लॉटिंग के लिए। प्लेटलेट सेल के अंदर जो है कुछ प्रोटीन्स होते हैं जो रेस्पॉन्सिबल होते हैं किसके लिए, ब्लड क्लॉटिंग के लिए। Alright, so basically platelet clotting के दो प्रोसेस हैं, these are basically two process, blood clotting process. Basically हमारे क्या है, दो प्रोसेस है, two process. First is extrinsic path, first is extrinsic Extrinsic. So student, extrinsic path में क्या होता है, सबसे पहले हमारे क्या होंगे, कोई भी चो हमारी एक्सटर्नल इंजरी हुई, ठीक है, कोई भी हमारे को चोट लगा तो सबसे पहले क्या होगा, हमारा टिश्यू डैमेज होगा, ठीक है, क्या होगा हमारा, टिश्यू डैमेज होगा, ठीक है, ये टिश्यू डैमेज होंगे, ठीक है, और यहाँ से फिर क्या होगा हमारा टिश्यू डैमेज होने से, और ये टिश्यू जो है हमारे आउटसाइड फ्रॉम ब्लड वेसल्स, एक चीज ध्यान रखना, ये हमारे ब्लड वेसल्स के आउटसाइड में जो है टिश्यू हमारे क्या होंगे, डैमेज होंगे, ठीक है। और ये यहाँ से फिर क्या होगा हमारा, कुछ मटेरियल जो है सिक्रेट होंगे, ठीक है, Like मटेरियल जो सिक्रेट होंगे वो होंगे हमारे थ्रोम्बोप्लास्टिन, थ्रोम्बोप्लास्टिन, ठीक है। सो स्टूडेंट बेसिकली थ्रोम्बोप्लास्टिन जो है ये हमारा क्या है, फर्स्ट फैक्टर है ब्लड क्लॉटिंग का। एक चीज हमेशा ध्यान रखना, थ्रोम्बोप्लास्टिन क्या है हमारे फर्स्ट फैक्टर है किस चीज का, ब्लड क्लॉटिंग का, ठीक है। सो थ्रोम्बोप्लास्टिन जो है हमारे, थ्रोम्बोप्लास्टिन जो है फिर ये जो है हमारा ये बेसिकली कन्वर्ट होंगे एक्टिव फैक्टर 10 में, ठीक है। This thromboplastin convert into active factor 10, ठीक है, एक्टिव फैक्टर 10, ठीक है, ये किस में कन्वर्ट होगा हमारा, एक्टिव फैक्टर 10 में, ठीक है। सो फिर यहाँ से क्या होगा, ये फिर एक्टिव फैक्टर 10 जो है, ठीक है, एक्टिव फैक्टर 10 जो है फिर ये कन्वर्ट होंगे हमारे इनएक्टिव स्टेज में, ठीक है। कुछ ये एक चीज हमेशा ध्यान रखना आप कि इंजरी कोई भी हमारे को क्या होता है, इंजरी होती है तो चोट लगने से पहले ये इनएक्टिव स्टेज में रहता है, ठीक है, और चोट लगने के बाद क्या हो जाता है, एक्टिव स्टेज में आ जाते हैं, ठीक है। तो इंजरी, अ, जो है आपका, इंजरी अगर नहीं होती है, ठीक है, तो ये क्या रहते हैं हमारे इनएक्टिव स्टेज में रहते हैं, और इंजरी होने के बाद क्या हो जाता है, ये एक्टिव स्टेज में आ जाते हैं, ठीक है। तो अगर हमारा टिश्यू डैमेज हुआ तो यहाँ से जो है हमारे क्या होंगे, कुछ मटेरियल सिक्रेट होंगे, और वो मटेरियल क्या है हमारे थ्रोम्बोप्लास्टिन है, और थ्रोम्बोप्लास्टिन जो है फर्स्ट फैक्टर है हमारे ब्लड क्लॉटिंग का, ठीक है। तो फिर ये क्या होगा हमारा एक्टिव फैक्टर 10 में, जैसे कि चोट लगी है तो ये एक्टिव फैक्टर 10 में कन्वर्ट होगा, ठीक है। और उसके बाद में जो है चोट अगर नहीं लगी है तो ये किस में होंगे, इनएक्टिव स्टेज में, ठीक है, इनएक्टिव फैक्टर टेन, ठीक है, इनएक्टिव फैक्टर टेन में रहेंगे ये, ठीक है। और बेसिकली फिर यहाँ से क्या होगा, तो ये प्रोसेस जो है हमारा, ये प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, एक्सट्रिंसिक पाथ, ठीक है, इसको क्या बोलेंगे हम, एक्सट्रिंसिक पाथ, ठीक है, एक्सट्रिंसिक, एक्सट्रिंसिक पाथ, ठीक है। तो एक्सट्रिंसिक पाथ में क्या हो रहा है, हमारे टिश्यू डैमेज हो रहे हैं, ठीक है, और ये आउटसाइड ब्लड वेसल्स, ठीक है, टिश्यू डैमेज हो रहे हैं, वहाँ से हमारे मटेरियल सिक्रेट हो रहे हैं क्या, thromboplastin, and thromboplastin is first factor of blood clotting, first factor of blood clotting, और ये टिश्यू फैक्टर है बेसिकली, ये क्या है हमारे टिश्यू फैक्टर है। एक चीज और ध्यान रखना, these are tissue factor, alright. So यहाँ पे फिर क्या हुआ, थ्रोम्बोप्लास्टिन जो है कन्वर्ट हुआ एक्टिव फैक्टर टेन में। जैसे कि मैंने आपको बताया कि इंजरी नहीं होने से पहले ये इनएक्टिव फैक्टर टेन रहते हैं और इंजरी होने के बाद जो है ये कन्वर्ट हो जाते हैं हमारे एक्टिव स्टेज में, ठीक है। अब हम लोग सेकंड पाथ देखेंगे, ठीक है, जो है intrinsic path. So basically intrinsic path में क्या, ये जो है हमारे यहाँ पे क्या होगा, हमारा ब्लड वेसल्स डैमेज होंगे, ठीक है, blood vessel damage, damage blood vessels, ठीक है। सो बेसिकली यहाँ ये जो है ये रिलेटेड है हमारे ब्लड वेसल से, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हमारे ब्लड वेसल्स जो है डैमेज होंगे, ठीक है, ब्लड वेसल्स डैमेज होंगे और ये फिर, और ये फिर जो है आपका, ये जो है आपके कन्वर्ट होंगे, ठीक है, कन्वर्ट होंगे फैक्टर टेन में, और इससे फिर हमारा क्या होगा, ब्लड क्लॉटिंग जो है, ब्लड क्लॉटिंग होगी, ठीक है। तो ये बेसिकली हमारे फैक्टर्स हैं कि किस, अ, प्रोसेस से, फैक्टर्स नहीं है सॉरी, ये बेसिकली पाथ है कि किस पाथ के अकॉर्डिंग जो है हमारे ब्लड्स जो है क्लॉट हो रहे हैं, ठीक है। सो स्टूडेंट्स नेक्स्ट देखेंगे हम blood clotting factors. They are basically thirteen factors, ठीक है, तेरह फैक्टर्स हैं ब्लड क्लॉटिंग के। तो हम लोग वन बाय वन देखेंगे सारे फैक्टर्स को, ठीक है। तो स्टूडेंट्स एक चीज ध्यान रखना, आप, आपको समझ में आया मैंने क्या बताया कि हमारे जो, अ, प्लेटलेट्स हैं, प्लेटलेट सेल्स जो हैं ब्लड क्लॉटिंग के लिए हेल्प करते हैं, ठीक है। और चोट लगने से पहले वेसल्स जो है हमारी अगर डैमेज होती है, ठीक है, तो प्लेटलेट सेल्स जो हैं यहाँ पे क्या होता है, हमारे प्रोटीन जो है रेस्पॉन्सिबल होते हैं, ठीक है, ब्लड क्लॉटिंग के लिए। और बेसिकली यहाँ पे दो पाथ है, एक्सट्रिंसिक पाथ और इंट्रिंसिक पाथ, जो कि मैंने आपको बताया।
ठीक है, ये हमारे एक्सटेंसिव पाथ है। यहाँ पे क्या हो रहा है, हमारे टिश्यू डैमेज हो रहे हैं आउटसाइड द ब्लड वेसल्स, ठीक है। टिश्यू डैमेज होने से फिर हमारा क्या हो रहा है, कुछ मटेरियल सिक्रेट हो रहा है। वो मटेरियल क्या है, हमारे थ्रोम्बोप्लास्टिन है और ये टिश्यू फैक्टर होता है और ये बेसिकली हमारे ब्लड क्लॉटिंग का फर्स्ट फैक्टर है, ठीक है। तो ये जो है यहाँ पे पहले क्या होगा, थ्रोम्बोप्लास्टिन कन्वर्ट होंगे हमारे एक्टिव फैक्टर टेन में, ठीक है। और एक चीज ध्यान रखना, जैसे कि मैंने आपको बताया कि इंजरी होने के बाद जो है ये एक्टिव स्टेज में होते हैं और इंजरी नहीं होने से मतलब होने से पहले ये क्या रहते हैं, इनएक्टिव स्टेज में रहते हैं, ठीक है। तो ये हमारा एक्सट्रिंसिक था और इंट्रिंसिक में मैंने क्या बताया, यहाँ पे जो है ब्लड वेसल्स हमारी डैमेज होती हैं। तो बेसिकली स्टूडेंट ब्लड वेसल्स जो डैमेज होंगी हमारी, तो ब्लड वेसल्स रिलेट होते हैं ब्लड वेसल से, ठीक है। और यहाँ पे जो है ये कन्वर्ट होते हैं हमारे फैक्टर टेन में और इससे क्या होता है, हमारे ब्लड क्लॉटिंग्स होते हैं, ठीक है। सो एक चीज़ और मैंने आपको बताए थे कि हमारी प्लाज्मा प्रोटीन जो है, प्लाज्मा प्रोटीन लाइक प्रोथ्रोम्बिन, ठीक है, and fibrinogen. Plasma protein is prothrombin and fibrinogen, ठीक है, ठीक है। सो बेसिकली यहाँ पे जो है हमारे प्रोथ्रोम्बिन और फिब्रिनोजेन, यहाँ पे इनएक्टिव प्रोथ्रोम्बिन प्रोटीन जो है आपके inactive prothrombin, pro inactive prothrombin protein, inactive prothrombin proteins जो हैं हमारे, ये आपके किसमें कन्वर्ट होंगे, फैक्टर टेन, ठीक है, with the help of factor ten. तो ये क्या बनाएगा हमारा, एक्टिव प्रोथ्रोम्बिन, एक्टिव प्रोथ्रोम्बिन, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये चेंज हो रहा है, ये चेंज कर रहा है। Active inactive prothrombin, prothrombin protein जो है with the help of factor ten से ये क्या बना रहा है, हमारे एक्टिव प्रोथ्रोम्बिन बना रहे हैं, ठीक है। सो स्टूडेंट बेसिकली अब हम देखेंगे इनएक्टिव फिब्रिनोजेन, ठीक है, inactive inactive fibrinogen, alright. So basically inactive fibrinogen जो है प्रोथ्रोम्बिन के हेल्प से, ठीक है, प्रोथ्रोम्बिन के हेल्प से, ठीक है, ये क्या बनाएगा हमारा active fibrinogen, active fibrinogen, active fibrinogen, ठीक है। अब एक्टिव फिब्रिनोजेन जो है ये फिर हमारे, अ, फैक्टर 8, ठीक है, फैक्टर 8 के हेल्प से क्या होगा हमारा ब्लड क्लॉट का फॉर्मेशन होगा, formation of blood clot. So students, ये हमारे ब्लड क्लॉटिंग के फैक्टर्स हैं, these are blood clotting factors, blood clotting factors, blood clotting factor. All right, so basically blood clotting factor को जो है रोमन नंबर में लिखा जाता है। पहला फैक्टर है हमारा fibrinogen, all right, second factor is prothrombin and then third factor is tissue factor, ठीक है, fourth factor is calcium, fifth is labile factor, six is stable factor और seven is anti haemophilic factor and, and 9 is Christmas factor. All right, so basically and 10 is, uh, saturate power factor, 11 is plasma thromboplastin, ठीक है, plasma, plasma thromboplastin antecedent, जिसको शॉर्ट फॉर्म में पीटीए बोलते हैं, ये एक्चुअली एंटी हेमोफिलिक फैक्टर होता है, ठीक है, एंटी हेमोफिलिक फैक्टर्स होते हैं, एंटी हेमोफिलिक फैक्टर को ही हम क्या बोलते हैं, प्लाज्मा थ्रोम्बोप्लास्टिन एंटीसीडेंट, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम क्या बोलते हैं, पीटीए, ठीक है। Then 12 is Hageman factor and last is 13 is fibrin stabilizing factor. All right, so student basically हम लोग को इस चीज़ में एक चीज़ ध्यान देना है कि यहाँ पे जो है फैक्टर वन थिंग, यहाँ पे क्या है हमारा, देयर इज नो फैक्टर 6, ठीक है, अ, 6 जो कि हमारे विटामिन के के लिए क्या होते हैं, इसेंशियल होते हैं, ठीक है, for the synthesis of factor, uh, second, 7 and 10। All right, so basically यहाँ पे जो है हमारा ये सारे फैक्टर्स थे ब्लड क्लॉटिंग के फैक्टर्स, ठीक है।
ये ब्लड क्लॉटिंग के फैक्टर्स है fibrinogen, prothrombin, tissue factor, calcium, labile factor, stable factor, anti haemophilic factor, Christmas factors, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये क्या है, हमारे रोमन नंबर में बेसिकली लिख रखा है। फैक्टर्स को हमेशा जो है, ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर को हमेशा जो है रोमन नंबर में ही लिखा जाता है, ठीक है। और यहाँ पे जो है हमारा फैक्टर सिक्स, फैक्टर सिक्स जो है विटामिन के के लिए एसेंशियल होता है, ठीक है। विटामिन के के लिए हमारे फैक्टर टेन जो है, सॉरी सिक्स जो है एसेंशियल होते हैं for the synthesis of factor second, seven and ten, seven, second और टेन के सिंथेसिस के लिए जो है हमारे vitamin K means factor six is essential for vitamin K and it is uh, synthesized for factor second, seven and ten. So student basically आज का टॉपिक हमारा कंप्लीट हो चुका है। हम इसको वन बाय वन रिवाइज कर लेते हैं हमने क्या पढ़ा। सो, आज का हमारा टॉपिक था ब्लड क्लॉटिंग मैकेनिज्म, मतलब इसके प्रोसेस क्या है ब्लड क्लॉटिंग के, ठीक है। सो, एक चीज़ ध्यान रखना, जब भी हमको चोट लगती है, ठीक है, तो चोट लगने से क्या होता है, हमारा ब्लड जो है ब्लड निकलता है और ब्लड क्लॉट भी हो जाता है, ठीक है। तो जो हमारे ब्लड क्लॉट होते हैं, ठीक है ना, तो वो ब्लड क्लॉट जो पहले क्या रहते हैं, चोट नहीं लगती है तो उससे पहले जो है हमारे इनएक्टिव स्टेज में रहते हैं, और चोट लगने के बाद क्या हो जाता है, हमारा एक्टिव स्टेज में हो जाता है, ठीक है। सपोज मान लो कि कोई भी टैब है, ठीक है, सपोज मान लो ये हमारे वॉशरूम का टैब है, ठीक है, तो वॉशरूम के टैब में जो है टैब इसका अगर ब्रोकन हो गया, टूट गया, तो क्या होगा, हमारा पानी फ्लो होने लग जाएगा, ठीक है, पानी जो है बाहर निकलने लग जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे कोई भी क्लोथ या कुछ भी किसी भी चीज़ से हम क्या करेंगे, इसको रोकने की कोशिश करेंगे, ठीक है। वैसे ही जो है हमारे को अगर चोट लगती है, ठीक है, चोट लगने से फिर हमारा क्या होता है, ब्लड को क्लॉट करता है कौन हमारा, तो प्लेटलेट। प्लेटलेट जो है ब्लड क्लॉटिंग के लिए बहुत ही रेस्पॉन्सिबल है एंड ये हेल्प करते हैं, ठीक है। सो प्लेटलेट सेल्स जो है हमारे ब्लड क्लॉट के लिए हेल्प करते हैं। जैसे कि मैंने आपको भी एग्जांपल्स बताएँ कि हमारे वॉशरूम या कहीं किसी भी जगह का पानी जो है, टैप जो है ब्लॉक हो गया है, ब्रोकन हो गया है, टूट गया है, तो वहाँ से क्या होगा, हमारा वाटर जो है फ्लो होने लग जाएगा। तो उसके लिए हम कोई भी क्लॉथ्स या कुछ भी मटेरियल लेकर आएँगे जिससे क्या होगा, हमारे पानी की फ्लो जो है रुक जाए। वैसे ही हमारे ब्लड जो है, ठीक है, चोट लगने से हमारी क्या होती है, ब्लड जो है फ्लो होती है, और उसको जो रोकने के लिए जो हेल्प करता है वो बेसिकली प्लेटलेट्स करते हैं, प्लेटलेट सेल्स करते हैं, ठीक है। सो प्लेटलेट सेल्स के हमने दो प्रोसेसेस पढ़े, दो पाथ पढ़ा, एक्सटेंसिक और इंट्रिंसिक, ठीक है। और ये बेसिकली हमारे टाइप्स थे, ठीक है, वैसोकंस्ट्रिक्शन, प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशन और कोगुलेशन, ब्लड क्लॉटिंग, ठीक है। तो ये हेमियोस्टेसिस क्या होता है, एक चीज ध्यान रखना है, what is the meaning of homeostasis या डेफिनेशंस क्या है हेमियोस्टेसिस का। Homeostasis is the sequence of blood to stop bleeding, ठीक है। ये एक सीक्वेंस है जो कि हमारे ब्लीडिंग को, ब्लड क्लॉट को नहीं, ब्लीडिंग को जो है क्या करेगा, हमारा स्टॉप करेगा, ठीक है। तो stop of bleeding is haemostasis. Basically ये हमारे थ्री टाइप्स के होते हैं, वैसोकंस्ट्रिक्शन, प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशन और कोगुलेशन, ठीक है। सो हमने देखा था यहाँ पे वैसोकंस्ट्रिक्शंस कैसे हुआ। बेसिकली हमारा ब्लड क्लॉट जो है, ब्लड क्लॉट बेसिकली हमारे थ्री पार्ट्स में डिवाइड हुए हैं। वैसो, वेस्कुलर स्पाज्म, मतलब स्पाज्म मीन्स इन्फ्लामेशन जो हो जा रही हैं, ठीक है, और platelet plug formation and platelet blood clotting, ठीक है। तो यहाँ पे वेस्कुलर स्पाज्म कैसे हुई, हमारे ब्लड वेसल्स में स्मूथ मसल्स के अंदर, ठीक है, स्पाज्म हुई। और ये स्पाज्म कैसे हुई, तो ड्यू टू टिश्यू डैमेज। यहाँ पे जो है हमारे टिश्यू डैमेज हो गए हैं, जिसकी वजह से हमारे क्या हुआ, ब्लड वेसल्स में जो है हमारे स्पाज्म हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे जो है क्या हमारा रिलीज होगा, तो यहाँ पे कुछ सबस्टांस रिलीज होंगे, ठीक है, जिसकी वजह से हमारा क्या होगा, वैसो और वो वैसो कंस्ट्रिक्टेड सबस्टांस होंगे, और वैसो कंस्ट्रिक्टेड सबस्टांस रिलीज होने से हमारा क्या होगा, वैसो कंस्ट्रिक्शंस होगा, और इसकी वजह से फिर हमारे, और ये होंगे कैसे, तो ये स्मॉलर स्पाज्म होंगे ब्लड के, और ये कुछ आवर्स के लिए होंगे, ठीक है। और एक चीज और ध्यान, ध्यान रखना आप कि यहाँ पे जो है एक्टिवेटेड प्लेटलेट सेल्स हैं, ठीक है, यहाँ पे जो सबस्टांस रिलीज हो रहे हैं वो सारे एक्टिवेटेड प्लेटलेट्स हैं, मतलब वो एक्टिव हैं, ठीक है। मैंने अभी बताया कि चोट लगने से पहले जो है इनएक्टिव स्टेज में होते हैं, और चोट लगने के बाद क्या हो जाते हैं, वो एक्टिव हो जाते हैं। वो प्लेटलेट सेल कैसे हो जाते हैं, एक्टिव हो जाते हैं, ठीक है। सो नेक्स्ट हमने देखा था, नेक्स्ट हमारा टाइप्स जो था प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशंस, ठीक है। सो प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशंस में क्या होता है, हमारा प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशन में ब्लीडिंग को रोकने में हेल्प करती है, उसके स्टेप्स को हम क्या बोलते हैं, प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशन। ब्लीडिंग को रोकने में हेल्प करती है, उसके प्रोसेस को बेसिकली हम क्या बोलते हैं, प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशंस, ठीक है। तो यहाँ पे ब्लीडिंग भी हमारी स्टॉप हो रही है due to adhesive platelet release. यहाँ पे एडीपी हमारा क्या हो रहा है, रिलीज हो रहा है, ठीक है। और ये जो है प्लेटलेट, ये टेम्प्रोरी सील्स कर रहे हैं प्लेटलेट के साइड के फॉर्मेशन पे, और इनकी क्या हो रही है, शेप भी जो है चेंज हो रही है, ठीक है।
ठीक है, तो यहाँ पे जो है कुछ सबस्टांस जो कुछ कंपाउंड, अ, हमारे को, अ, यहाँ पे आ रहे हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ये हमारा क्या है, प्लेटलेट्स है, ठीक है। तो प्लेटलेट्स के अंदर ये हमारे कोलेजन है, ठीक है, और कोलेजन फाइबर है, और यहाँ पे जो है हमारे आरबीसी भी होता है, ठीक है। आरबीसी की साइज कितनी होती है यहाँ पे, तो 8 माइक्रोमीटर, ठीक है, 8 माइक्रोमीटर होती है, ठीक है, आरबीसी की साइज। और ब्लड क्लॉटिंग का पार्ट है हमारा होमियोस्टेसिस। एक चीज ध्यान रखना, जैसे कि हम लोग अभी पढ़ रहे थे होमियोस्टेसिस क्या है, ब्लड क्लॉटिंग्स के पार्ट है, ठीक है। सो बेसिकली आरबीसी, ठीक है, आरबीसी, आरबीसी की साइज कितनी है हमारी, 8, अ, माइक्रोमीटर, ठीक है। सो बेसिकली, अ, होमियोस्टेसिस हमने देख लिया, ठीक है, इसके फैक्टर्स देख लिए हमने, इसके पाथवे देख लिए हमने, ठीक है। ब्लड कोगुलेशंस, ठीक है, ब्लड कोगुलेशंस बेसिकली हमारे, ब्लड कोगुलेशंस बेसिकली हमारे आपके ब्लड क्लॉटिंग के फैक्टर्स जो हमारे इन्वॉल्व हैं ब्लड कोगुलेशंस के लिए, ठीक है, ब्लड कोगुलेशंस के लिए, ब्लड क्लॉटिंग के फैक्टर्स ब्लड कोगुलेशंस के लिए, जैसे कि हमारा fibrinogen, prothrombin, tissue factor, calcium, labile factor, stable factor, anti haemophilic factor and Crispus factor, so many factors are here, ठीक है। तो these are the factors of blood clotting, all right, these are the factors of blood clotting. एक चीज और ध्यान रखना है हम लोगों को, जैसे कि मैंने आपको बताएँ, यहाँ पे जो है हमारा, अ, वैसोकंस्ट्रिक्शन, वैसोकंस्ट्रिक्शन, ठीक है, वैसोकंस्ट्रिक्शंस में क्या हो रहा है हमारा, वैसोकंस्ट्रिक्शंस में बेसिकली हमारे हो रहे हैं, अ, प्लेटलेट एडहेयर टू डैमेज और इट रिलीज सेरोटोनिन, ठीक है, विच रिड्यूस ब्लड, ठीक है। यहाँ पे क्या हो रहा है, सेरोटोनिन जो है रिलीज हो रहे हैं, ठीक है, और जो कि क्या कर रहे हैं, ब्लड को जो है रिड्यूस कर रहे हैं, ठीक है, ब्लड कोगुलेशंस को क्या कर रहे हैं, ये, ये रिड्यूस कर रहे हैं, ठीक है। सो वैसोकंस्ट्रिक्शन जो है आपके प्लेटलेट Platelet adhere, platelet adhere to damage wall, damaged wall, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है हमारा एडीपी, एडीपी, एडीपी जो है, ADP adenosine, ATP, ADP adenosine triphosphate, adenosine diphosphate, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आप इस तरह से देख सकते हैं इसके स्ट्रक्चर्स को। ये हमारे क्या है, ब्लड वेसल्स हैं, ये हमारे ब्लड वेसल्स हैं, ठीक है, ब्लड वेसल्स हैं और वेसल्स के अंदर जो है हमारा क्या हो रहा है, ब्लड फ्लो हो रहा है, ठीक है। ये क्या हो रहा है, हमारा ब्लड फ्लो हो रहा है वेसल्स के अंदर, ये क्या हो रहा है, हमारे ब्लड फ्लो हो रहे हैं, ठीक है। सो यहाँ पे क्या होगा हमारा, यहाँ पे जो है हमारा सेरोटोनिन, यहाँ पे क्या होगा हमारा सेरोटोनिन, ठीक है, सेरोटोनिन जो है ब्लड, ब्लड फ्लो को क्या करेगा, जो ब्लड फ्लो हो रही है उसको क्या करेगा, ब्लड फ्लो को रिड्यूस कर देगा, ठीक है, ब्लड फ्लो को रिड्यूस कर देगा। और यहाँ पे जो है हमारे फाइव एच टी, ठीक है, five H T serotonin blood vessels को जो है रिड्यूस कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ से सेरोटोनिन जो है हमारा सिक्रीट हो रहा है, बेसिकली सेरोटोनिन जो है हमारे, अ, रिलीज हो रहे हैं और ये रिड्यूस कर रहे हैं ब्लड फ्लो को, ठीक है। सो स्टूडेंट नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे importance of blood. Thank you.